Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग human capital formation चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज गाइस उसमें हम काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ने वाले हैं human capital formation के बारे में। सो कंटिन्यू बने रहना है और समझना है चीज़ों को। और वीडियो कैसी लगेगी गाइस ज़रूर कमेंट के थ्रू शेयर करना है। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हो तो आपको पता है क्या करना है। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो और अगर बेल आइकन नहीं बजाया तो वो भी बजा दो भाई। अब गाइस स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखो सबसे पहली चीज जो है ना, एक है human capital formation, एक है Human Development. तो human capital formation and human development को जनरली सब एक बोलते हैं, बट ये एक नहीं है। क्यों नहीं है? सो गाइस अगर बेसिक डिफरेंस आता है कि ह्यूमन कैपिटल किसे कहते हैं और Human Development में क्या डिफरेंस है, तो गाइस आज मैं आपको बताती हूँ। देखो ये एक पर्सन है, हमें मतलब किसी human capital formation हमें पता है ना, यानी कि हमारे में एजुकेट, एजुकेशन होना, हमारी हेल्थ अच्छी होना, हमारे में एबिलिटी होना, हमारी नॉलेजेबल होना, ये सारा क्या है, ह्यूमन कैपिटल है, राइट। हम पढ़े लिखे हों, हम स्किल, हमारे में स्किल हो, हमारे में एबिलिटी हो, नॉलेज हो, ये ह्यूमन कैपिटल होता है, राइट। ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं। लेकिन और इसके साथ साथ गाइज हम उसको प्रोडक्शन एक्टिविटी में, किसी काम में यूटिलाइज कर रहे हो, that is called human capital formation, ठीक है। यानी कि आप देश में कोई ना कोई रोजगार कर रहे हो, कोई ना कोई काम कर रहे हो और देश में प्रोडक्शन में हेल्प कर रहे हो, ठीक है। देश में प्रोडक्शन हो रहा है और आप उसका एक पार्ट हो, that is called human capital. But human development इससे बिल्कुल अलग है। ये कहता है कि भाई हमारा एजुकेटेड होना, हमारी हेल्थ अच्छी होना हमारा इंटीग्रल पार्ट है। क्या है? हमारा इंटरनल एक पार्ट है, हमारा बेसिक अधिकार है। भले ही हम, अब ये हमारा अगर बेसिक अधिकार है, भले ही हम काम करें या ना करें, यानी कि हम लोग ज़रूरी नहीं है कि हम लोग जाकर जॉब करें या हम लोग काम करें, हमें स्वस्थ रहना, हमें पढ़ा लिखा होना हमारा एक मौलिक और बेसिक अधिकार है। तभी तो देखो कितना कुछ इस चीज़ के लिए, यानी कि पढ़ाने लिखाने के लिए, हेल्थ के लिए किया जाता है। तो दोनों में क्या फ़र्क है गाइस? ह्यूमन कैपिटल का फोकस क्या है? प्रोडक्शन पर। ये कहता है कि ये चीज़ें होनी चाहिए और इन चीज़ों को, यानी कि एजुकेशन, हेल्थ, एबिलिटी को हमें यूज़ करना है किस चीज़ के लिए? प्रोडक्शन के लिए, प्रोडक्टिविटी एक्टिविटीज़ के लिए। लेकिन Human Development ये कहता है कि ये चीज़ें होनी चाहिए because it's our basic right और ज़रूरी नहीं कि हम उसे प्रोडक्शन में यूज़ करें। सो ये गाइस इसमें बेसिक डिफरेंस है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं guys, that is problem of human capital formation. यानी कि जब बात आई लोगों को पढ़ाने लिखाने की, लोगों की हेल्थ इंप्रूव करने की, लोगों को स्किल बनाने की, लोगों में एबिलिटी लाने की, नॉलेज देने की, तो भाई हमारे देश में क्या दिक्कत आ गई? तो गाइस देखो, दिक्कतें बड़ी कॉमन सी है, आपको आसपास सब जगह नजर आएंगी ये दिक्कतें। तो सबसे पहली जो दिक्कत थी दैट इज इनसफिशिएंट रिसोर्सेज, यानी कि रिसोर्सेज जो है ना हमारे देश में वो इनसफिशिएंट है, कम है, जितने की नीड है उससे कम है। तो ये तो आप जानते ही हो कि हमारे यहाँ पर रिसोर्सेज फुली नहीं है कि हर जगह पर हर चीज़ पहुंचाई जा सके। अभी जैसे आप लोगों जहाँ पर भी रहते हो वहाँ पर स्कूल काफ़ी हो सकते हैं अगर आप शहरों में रह रहे हो, लेकिन अगर कोई इंसान गांव में रहता है तो कई गांव गाइस ऐसे भी हैं जहाँ पे स्कूल पाँच पाँच किलोमीटर दूर है, जहाँ पर रोड नहीं है, जहाँ पर हॉस्पिटल नहीं है। तो ये किस वजह से है? क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है कि हम वहाँ पर रोड बना सके, हम वहाँ पर हॉस्पिटल बना सके, हम वहाँ पर स्कूल बना सके। अगर रिसोर्सेज हो तो बनाओ ना, समझ रहे हो इस चीज़ को? तो सबसे पहले देश के सामने क्या समस्या आई? इनसफिशिएंट रिसोर्सेज। सॉरी। अब सेकेंड चीज गाइस, ऐसा क्यों है कि चीजें इनसफिशिएंट है? तो उसके पीछे का रीजन क्या था? हाई ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन, यानी कि जो ग्रोथ, जिस ग्रोथ रेट से यहाँ पर पॉपुलेशन बढ़ रही है तो चीज़ें कम होना बड़ा लाजमी है गाइस। अब एक घर में अगर दस बच्चे रह रहे हो और एक घर में दो बच्चे रह रहे हो तो आप समझ सकते हो कि दो बच्चों की ज़रूरतें फिर भी पूरी हो रही है, लेकिन दस बच्चों की ज़रूरतें एक पेरेंट्स के लिए पूरी करना बड़ा मुश्किल है। मुश्किल क्या है, बड़ा ही इम्पॉसिबल सा है, अनटिल एंड अनलेस उनकी करोड़ों की इनकम ना हो, ठीक है। लेकिन वही चीज़ देश के सामने है। अब देश में पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से इतनी ज़्यादा बढ़ रही है कि चीज़ें लाजमी है कि कम पड़ जाती हैं। तो उसके पीछे मेन रीज़न क्या है कि हम human capital formation क्यों नहीं कर पा रहे? That is high growth of population. Third, serious inefficiency. Serious inefficiency का मतलब क्या होता है? यानी कि यहाँ पर इनएफिशिएंसी है, चीज़ों की कमी कैसे है गाइस, इनएफिशिएंट कैसे है हम लोग कि पढ़े लिखे लोग निकल रहे हैं बट रोजगार के अवसर नहीं है, यानी कि उन्हें अनएम्प्लॉयड रहना पड़ता है, या फिर बड़ी कम सैलरी पर उन्हें जॉब करनी पड़ती है, या फिर वो काम करना पड़ता है जो एक्चुअल में उनकी लाइन का नहीं था। That is called serious inefficiency. यानी कि हमारे देश में इस चीज़ की इनएफिशिएंसी है कि हम उस चीज़ पर काम ही नहीं कर रहे कि जितने लोग पढ़े लिखे निकलते हैं उसके हिसाब से उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर सके। और इसी तरीके से गाइस जितने लोग बीमार होते हैं उतने हॉस्पिटल्स नहीं हैं कि उनका इलाज हो सके। तभी तो लोगों को जो हॉस्पिटल्स में डेट्स दी जाती हैं ऑपरेशंस एंड ऑल की छः छः महीने बाद के दी जाती है, जब तक तो बंदा मर चुका होता है। समटाइम्स ऐसा भी होता है। तो that is called serious inefficiency. उसके बाद है guys fourth is the brain drain. Brain का मतलब आप सबको पता है दिमाग, ड्रेन मतलब बह जाना। अब हमारे यहाँ से दिमाग का बह जाना का मतलब क्या है गाइस, यहाँ पर जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको जब यहाँ पर अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती तो वो कहाँ जाते हैं, बाहर का रास्ता अपनाते हैं, यानी कि देश से बाहर जाकर जॉब करना पसंद करते हैं, क्योंकि उन भाई अगले बंदे ने पैसा खर्चा, पढ़ाई करी है तो उसको भी तो पैसा कमाना है ना, अपॉर्चुनिटी चाहिए। जब हमारे देश में नहीं मिलेगी तो वो कहाँ जाएंगे, आउट ऑफ कंट्री जाएंगे, आउट ऑफ इंडिया जाएंगे। तो that is the that is also the reason कि हमारे यहाँ पे ह्यूमन कैपिटल फॉर्म क्यों नहीं होती, क्योंकि यहाँ से जो पढ़ लिख के अच्छा बंदा होता है वो बाहर जाके काम करना प्रेफर करता है, क्योंकि उसको वहाँ हायर सैलरी मिलती है। इसके बाद सेवरल इम्बैलेंसेस।
सेवरल इम्बैलेंसेस का मतलब क्या है? यानी कि हम लोग हम लोग तो नहीं, यानी कि देश जो है गाइस इम्बैलेंस मतलब बैलेंस मेंटेन करके नहीं चल रहा। किन चीज़ों में गाइस, जैसे कि कहाँ कितना पैसा खर्च करना है एजुकेशन सेक्टर में, अगर प्राइमरी सेक्टर पर इतना ज़्यादा पैसा नहीं खर्च किया जाता जबकि सेकेंडरी पर किया जाता है, जबकि हमें नीड प्राइमरी पर बेसिक पर ज़्यादा है, तो ये इम्बैलेंस है। इम्बैलेंस हर एक जगह, यानी कि हर एक क्षेत्र में आपको मिल जाएगा कि जहाँ पर हमें नीड है वहाँ पूरी नहीं होगी और जहाँ नहीं है नीड वहाँ पर बहुत ज़्यादा खर्च किया जाएगा। That is called several imbalances. इसके बाद है guys lack of lack of proper man power planning, यानी कि मैन पावर प्लानिंग नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैन पावर प्लानिंग में जैसे जितने लोग हमारे देश में पढ़े लिखे मिलते हैं, बनते हैं, और आपको पता होगा कि हमारे देश में हर साल कितने स्टूडेंट्स हैं जो बीबीए करते हैं, कितने स्टूडेंट्स हैं जो एमबीए करते हैं, कितने स्टूडेंट्स डॉक्टरी करते हैं, सीए करते हैं, अनलिमिटेड, लेकिन उतनी जॉब्स ही नहीं है। That is lack of lack of क्या कहलाएगा, मैन पावर प्लानिंग, यानी कि प्रॉपर मैन पावर प्लानिंग ही नहीं है कि हम उन लोगों को काम दे पाते, इस वजह से वो अनएम्प्लॉयड रहते हैं। उसके बाद है guys weak science and technology, तो ये तो हमें हर जगह मिलता ही है कि फ़ोन तो हमारा बाहर से, टीवी तो बाहर की कंपनी का, हमारे यहाँ पे फ्रिज तो बाहर की कंपनी का, लैपटॉप तो बाहर की कंपनी का, हर चीज़। क्यों? क्योंकि हमारे देश के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी उतनी अच्छी नहीं है, तो उस पर हम लोगों ने काम ही नहीं किया जो अच्छी हो सकती है ना। तो काम हो भी रहा होगा तो हमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि चीज़ें तो हमें बाहर की कंपनियां ही प्रोवाइड कर रही हैं, राइट। तो गाइज ये चीज़ें कई बार बुरा लग जाता है जब हम अपने देश के बारे में ऐसी चीज़ें बोलते हैं, बट सच्चाई है तो उसे एक्सेप्ट करने में बुराई भी नहीं होनी चाहिए। तो गाइज ये सारी चीज़ें हैं जो हम human capital formation में प्रॉब्लम फेस करती है एक सरकार, एक देश, क्या-क्या चीज़ें थी वो आज हमने पढ़ी। आई होप आप लोगों को समझ आई होगी, और अगर समझ आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। Thank you.